हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Microsoft Excel में Page layout के बारे में। Page layout का उपयोग कैसे किया जाता है आज के इस वीडियो में हम बिल्कुल शुरू से सीखेंगे। तो दोस्तों, वीडियोज पे आप बने रहें। दोस्तों, Page layout के अंदर टोटल पाँच ग्रुप्स होते हैं, themes, page setup, scale to fit, sheet option और अरेंज। जिसमें से दोस्तों पहला ब्लॉक्स है थीम्स ब्लॉक्स। इसके अंदर दोस्तों चार ऑप्शन होते हैं, जिसमें पहला है थीम्स। तो दोस्तों थीम्स के उपयोग करने के लिए हमने सीट पे कुछ डेटा को तैयार किए हैं। तो दोस्तों थीम्स का काम है सीट के डिज़ाइन को चेंज करने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे हमने कोई डेटा को सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद थीम्स पे क्लिक करेंगे तो इसके अंदर दोस्तों बहुत सारे थीम्स का फॉर्मेट बना हुआ है। जो फॉर्मेट पे आप क्लिक करेंगे आपका डेटा उसी फॉर्मेट में सेट हो जाएगा। दोस्तों अभी देखिए फॉन्ट पे अगर हम कर्सर को ले जा रहे हैं पॉइंटर को, तो देखिए इस तरीक़ा से आपका फॉन्ट चेंज हो रहा है। अगर दोस्तों अपने डेटा पे अगर कलर को लगा देते हैं तो पूरे कलर भी चेंज होगा। तो चलिए डेटा को सिलेक्ट करके होम टैब के अंदर जाएंगे और यहाँ से है फॉर्मेट एज टेबल। इसके अंदर दोस्तों बहुत सारे फॉर्मेट है टेबल के बना हुआ। एक फॉर्मेट पे हम क्लिक करके और यहाँ से ओके पे क्लिक कर लेते हैं। अभी देखिए दोस्तों आपका डेटा जो है एक टेबल फॉर्मेट में डिज़ाइन हो गया है और हम चाहते हैं कि अलग-अलग फॉर्मेट में डिज़ाइन हो, तो उसके लिए दोस्तों आपको थीम्स का उपयोग करना होगा। तो यहाँ से हम इसको थोड़ा सा साइड कर लेते हैं और यहाँ से Page layout के अंदर जाएंगे और यहाँ से थीम्स पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपका जो है अभी जो फॉर्मेट टेबल डिज़ाइन में फॉर्मेट हुआ था, देखिए अलग-अलग कलर में और फॉन्ट का साइज भी बढ़ रहा और घट रहा है। ठीक है, आपने जो फॉन्ट लिखे हैं फॉन्ट भी चेंज हो रहा है, इस तरीके से बड़ा और छोटा हो रहा है और पूरे लिखावट के साथ साथ आपका कलर भी चेंज हो रहा है। इस तरीके से अपने सीट पे बनाए गए डेटा में थीम्स का उपयोग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर चाहें तो इसमें अगर अलग फॉर्मेट लगाना तो आप अलग फॉर्मेट लगाकर भी इस पे थीम्स का उपयोग कर सकते हैं। जैसे होम टैब में जाकर अगर यहाँ से हम एक कलर को लगा देते हैं, देखिए इस तरीक़ा से, और थीम्स का उपयोग यहाँ से करेंगे तो पर भी यहाँ से थीम्स देखिए लगेगा और अलग-अलग कलर यहाँ से भी चेंज हुआ। देखिए फॉन्ट का साइज भी चेंज हो रहा और कलर भी चेंज हो रहा। ठीक है, तो आपने सीट पे जितने सारे डाटा बनाए हैं वो सभी यहाँ से थीम्स की मदद से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, अगर सिर्फ आप अपने डेटा पे कलर को चेंज करना चाहते हैं तो थीम्स के अंदर ही है कलर। यहाँ से सिर्फ दोस्तों आपने सीट पे जो भी कलर लगाए हैं वो कलर को सिर्फ यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और फॉन्ट को चेंज करना चाहते हैं तो इसके नीचे फॉन्ट है और फॉन्ट को भी आप अलग-अलग फॉन्ट में कन्वर्ट करके देख सकते हैं। ठीक है, जो आपको अच्छा लगे वो फॉन्ट पे आप क्लिक करेंगे, वो फॉन्ट आपके डेटा पे अप्लाई हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों मार्जिन। अपने सीट पे मार्जिन को सेट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे अगर अपने सीट के पेज बाय पेज पे अगर मार्जिन सेट करना चाहते हैं तो यहाँ से मार्जिन पे क्लिक करेंगे तो इसके अंदर देखिए दोस्तों चार फॉर्मेट है। इसके अंदर और सारे बहुत सारे फॉर्मेट हो सकते हैं, इसमें चार ही फॉर्मेट है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों पहला है नॉर्मल है, वाइड है, नैरो है। इसमें दोस्तों टॉप में 1.91 सेंटीमीटर, बॉटम में 1.9 सेंटीमीटर ये क्या हो जाए मार्जिन स्पेस रहेगा, और लेफ्ट में 1.78 और 1.78 लेफ्ट में भी रहेगा, ठीक है। दोस्तों अगर इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सीट के पेज पे इतना जो है स्पेस मार्जिन जो रहता है वो छूट जाएगा। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं एक यहाँ से नैरो पर, तो देखिए आपके सीट पे देखिए एक तरह के मार्जिन यहाँ पे आ गया है, ठीक है। यहाँ से देखिए इस तरह से मार्जिन दिखाई दे रहा। ये आपको इंडिकेट करता है कि आपका पेज सीट जो है पेज बाय पेज डिवाइड हो गया है, इस तरीका से लगेगा। चलिए हम सीट को छोटा करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ से हम सीट को कम कर लेते हैं। अभी देखिए दोस्तों यहाँ से सीट आपका इस तरीका से दिखाई दे रहा, जो कि पेज बाय पेज में डिवाइड हो गया, ठीक है। जिसके पहले सीट के पहले पेज पे आपके डेटा ही बना हुआ है। इस तरीका से मार्जिन देखिए, अगर दोस्तों हम यहाँ से नॉर्मल लगाते हैं तो देखिए अभी आपका एफ और जी ये दो कॉलम के बीच जो है आपका ये मार्जिन लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ एफ और जी को हम सेलेक्ट कर देते हैं इस तरीका से और यहाँ से सीट को बड़ा कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए अगर मार्जिन को हम यहाँ से चेंज करते हैं, नॉर्मल करते हैं, तो देखिए आपका जो है मार्जिन एफ और जी के बीच में था मार्जिन आपका आ गया ई और एफ के बीच में, ठीक है। तो इस तरीका से दोस्तों आपका मार्जिन यहाँ से सेट करेंगे तो मार्जिन आपके सीट पे घटेगा और बढ़ेगा। नेक्स्ट है दोस्तों ओरिएंटेशन। अपने सीट को लैंडस्केप और पोर्ट्रेट में सेट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे अभी आपका जो सीट है वे पोर्ट्रेट में सेट है, देखिए पोर्ट्रेट पे एक कलर लगा हुआ है, और लैंडस्केप करेंगे दोस्तों तो ये आपका सीट लैंडस्केप में सेट हो जाएगा। तो चलिए इसको हम देखते हैं कि कैसे काम करता है। पहले दोस्तों आपको सीट को छोटा कर लेना है। अभी देखिए दोस्तों आपका जो सीट का पेज बाय पेज जो है वो अभी पूरे लम लॉन्ग में दिखाई दे रहा है, मतलब लॉन्ग का मतलब होगा दोस्तों ये पोर्ट्रेट में है, ठीक है। इस तरीका से देखिए दिखाई देगा, ठीक है, जो हमने अभी सेलेक्ट किए हैं, ठीक है। यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे देखिए दोस्तों इस तरीका से दिखाएगा, मतलब ये भी पोर्ट्रेट में सेट है। अगर दोस्तों आपके डाटा अगर लॉन्ग बनाना है, अगर इससे ज़्यादा बनाना है, जिस तरीके का डेटा आपको मिलेगा दोस्तों आपका लेआउट उसी तरीका से चेंज करना है। अगर लगे कि पोर्ट्रेट में डेटा तैयार हो जाएगा तो आपको पोर्ट्रेट ही सेट करना है, और लैंडस्केप में अगर तैयार हो तो लैंडस्केप पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपका सीट जो है अभी लैंडस्केप में डिवाइड हो गया है, ठीक है। तो पूरे सीट पे जितने सारे पेज बाय पेज डिवाइड हुए हैं टोटल ये अभी चौड़ाई में बदल गया है, ठीक है। और यहाँ से देखिए पोर्ट्रेट पे करेंगे तो आपका देखिए डॉट डॉट वाला लाइन को देखिए अब दोस्तों इस तरीका से है, और नीचे से देखिए इस तरीका से है, ठीक है।
यहाँ से। तो दोस्तों ये जो है लाइन भी दिखाई दे रहा है, ये अभी पूरे लंबाई में है और यहाँ से अगर देखिए लैंडस्केप करेंगे तो आपका सीट लैंडस्केप में हो गया, ठीक है। तो इस तरीक़ा से आप चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों साइज। साइज का काम है दोस्तों अपने सीट के साइज को सेट करना। जैसे अगर आप अपने सीट के साइज को देखिए, अभी मार्जिन को हम आपको बड़ा सीट करके दिखाते हैं। अभी देखिए हमारा जो मार्जिन है एफ ई और एफ के बीच में है, ठीक है। और यहाँ से देखिए दोस्तों साइज है अभी ए फोर सेट मेरे सीट पे है। अगर हम लेटर करते हैं तो देखिए क्या होता है कि आपका मार्जिन अभी देखिए यहीं पे है, लेटर अभी हो गया है, मतलब मार्जिन नहीं घसक रहा है, नीचे वाले मार्जिन आपको बड़ा हुआ होगा। तो साइज का मतलब दोस्तों ये एक प्रकार का साइज है जो कि प्रिंट सपोर्ट लेता है, ठीक है। जिस प्रकार का साइज आपका प्रिंटर सपोर्ट लेता है आपको उसी साइज में आपके डेटा को प्रिंट करना है, ठीक है। ये प्रिंट एक साइज है दोस्तों, इसका size two point one two one point five nine centimetre से two seven point nine four centimetre, मतलब इसका हाइट और विड्थ है। और ए फोर का है twenty nine, twenty nine point seven centimetre से बयालीस सेंटीमीटर, ठीक है। इसका हाइट और विड्थ है ए फोर का। तो इस प्रकार से दोस्तों अपने सीट पे अगर आप चाहते हैं सेट करने के लिए तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों प्रिंट एरिया। अपने डेटा पे दोस्तों प्रिंट एरिया को सेट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अगर दोस्तों आपको इस तरीका से पूरे को जितना डेटा आपने तैयार किए हैं ये सभी डेटा को अगर प्रिंट करना चाहते हैं तो सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से क्लिक करेंगे प्रिंट एरिया पे और यहाँ से सेट प्रिंट एरिया पर क्लिक करेंगे, ठीक है। ये अभी दोस्तों आपका ये प्रिंट एरिया सेट हो गया। इसको देखने के लिए दोस्तों आपको जाना है ऑफिस बटन पे। इसके बाद आपको नीचे आना है दोस्तों प्रिंट पे। प्रिंट के अंदर है दोस्तों देखिए प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका देखिए प्रिंट प्रीव्यू इस तरीका से दिखाई देगा कि आपने जितने सारे डेटा को सेलेक्ट करके प्रिंट एरिया सेट किए थे वो सभी डाटा आपको प्रिंट में आ गया है। आपको पेज इस तरीका से दिखाई दे रहा है कि अब जब भी प्रिंट करेंगे तो आपका प्रिंट इस तरीका से निकलेगा और इतने सारे डेटा इस पेज पे हैं, ठीक है। अगर दोस्तों हम यहाँ से चाहें कि अभी हमारे पास नाइन नेम है, ठीक है, इसमें से चाहते हैं कि हमको फाइव नेम ही प्रिंट हो तो उसको लिए दोस्तों आपको फिर से वही करना है। इसको पहले यहाँ से क्या करना है कि क्लियर कर देना। प्रिंट एरिया हटाने के लिए दोस्तों यहाँ से क्लियर प्रिंट एरिया पे क्लिक करेंगे तो प्रिंट एरिया रिमूव हो जाएगा। और आपको डेटा पे अगर आपको चाहिए कि फाइव नाम ही, पाँच नाम ही आपको प्रिंट हो तो पाँच नाम को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद प्रिंट एरिया पर जाकर यहाँ से सेट फिर कर देंगे, ठीक है। उस तरह से सेट करेंगे और फिर से देखना ऑफिस बटन में जाएंगे, प्रिंट पे जाएंगे और यहाँ से प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो देखिए अभी आपके पेज वाले प्रिंट पे जो है पांच नाम ही दिखाई दे रहा है, क्योंकि आपने पांच नाम का ही प्रिंट एरिया सेट किए हैं। प्रिंट एरिया का मतलब है दोस्तों आपने सीट पे जितना डेटा आपने तैयार किए हैं उतना डेटा में से आपने जितने डाटा पे प्रिंट एरिया सेट करेंगे आपका उतने ही डाटा प्रिंट होकर निकलेगा।
अगर आपने पूरे डेटा को प्रिंट एरिया सेट किए हैं पूरे डेटे पे तो पूरा डाटा प्रिंट होकर निकलेगा, ठीक है। जब भी आप प्रिंट करेंगे, अगर पूरा डाटा पर प्रिंट एरिया सेट नहीं किए हैं तो पूरा डाटा प्रिंट होकर नहीं निकलेगा जब भी आप प्रिंट करेंगे तो, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों ब्रेक। ब्रेक का काम है दोस्तों अपने सेल को अस्थिर करना। जैसे अगर हम यहाँ फोर है, फोर को अगर हम चाहते हैं कि अस्थिर कर देने के लिए दोस्तों तो ब्रेक पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इंसर्ट पेज ब्रेक पे क्लिक करेंगे तो देखिए आप जहाँ सेलेक्ट किए हैं वहाँ से देखिए एक डॉट डॉट वाले लाइन आ गया है। कहने का मतलब दोस्तों यहाँ पे आपका जो अभी सीट है यहाँ से ब्रेक हो गया है और यहाँ से आपका सेल जो है अभी फोर नंबर का सेल है वो अस्थिर हो गया है, वहाँ से वो हटेगा नहीं। आप जो भी डेटा टाइप करना चाहते हैं यहाँ से आप एक सीरियल नंबर से टाइप कर सकते हैं जिससे कि आपका सीट किसी तरह से मूव ना हो, वहाँ अस्थिर हो जाए, ठीक है। और यहाँ से अगर हटाना है दोस्तों तो उसी को सेलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट करेंगे, रिमूव करेंगे तो यहाँ से आपका जो ब्रेक पेज हुआ है वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों बैकग्राउंड। अपने सीट के बैकग्राउंड में अगर कोई भी पिक्चर सेट करना चाहते हैं दोस्तों तो यहाँ से बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका ये गैलरी खुलेगी और यहाँ से जो भी आपका यहाँ से पिक्चर को सेट करना है आपके सीट के बैकग्राउंड में उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ देरी में आपका देखिए पूरे सीट के बैकग्राउंड में जो है एक पिक्चर सेट हो गया, ठीक है। इस तरीक़ा से आप देख सकते हैं। और यहाँ से अगर ये पिक्चर को रिमूव करना है दोस्तों तो यहाँ से डिलीट बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपके सीट से जो भी पिक्चर सेट किए थे वो डिलीट हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों प्रिंट टाइटल। अपने डेटा में प्रिंट टाइटल को सेट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे कि दोस्तों अभी हमने इतने डेटा को तैयार किए हैं जो कि पेज नंबर एक पे है, ठीक है। यहाँ से दोस्तों इसको सेलेक्ट करके अगर यहाँ से हम कंट्रोल सी से कॉपी करके और पेज नंबर देखिए हम टू पे चले आते हैं लेकर, ठीक है, और यहाँ से कंट्रोल we से पेस्ट कर देते हैं। तभी देखिए एक ही डाटा है जो पेज नंबर एक पर भी है या पेज नंबर दो पर भी है, ठीक है। कहने का मतलब दोस्तों अगर आपके डेटा बहुत बड़ा रहेगा, ठीक है, जब आप प्रिंट करेंगे दोस्तों तो यहाँ से आपका डेटा पे हेडिंग जो देते हैं वो हेडिंग को रिपीट करने के लिए प्रिंट टाइटल का यूज किया जाता है। जैसे कि दोस्तों इसमें हमने इसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, सेलेक्ट करके इसको हम यहाँ से होम में जाएंगे और यहाँ से देखिए मर्ज एंड सेंटर कर देंगे और इसकी साइज को हम बढ़ा देते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे एक हेडिंग देते हैं दोस्तों जैसे कि D S I C O M P U T E R, ठीक है। हमने एक यहाँ पे हेडिंग दे दी है, इसको सेलेक्ट करके इसकी साइज को हम पहले बढ़ा लेते हैं। यहाँ से इसकी साइज कितना हम इस तरीक़ा से कर लेते हैं, ठीक है। इस तरीक़ा से हम कर लें और इसको हम यहाँ से बोल्ड कर देते हैं, इसको और यहाँ से कलर कर देंगे, ठीक है। हमने ये डेटा के ऊपर एक डी हेडिंग लगाए हैं, ठीक है। जो हेडिंग का नाम देखिए इस तरीक़ा से है, DSI computer, और आप हेडिंग कुछ भी लगा सकते हैं। ये हेडिंग लगाने के बाद दोस्तों हम चाहते हैं कि हेडिंग जो हमारा डेटा लिख रहे वो जितने सारे डेटा है सभी के ऊपर ये DSI computer जो है हेडिंग लिखा हुआ रहे, ठीक है। तो देखिए अभी प्रिंट प्रीव्यू में जाकर अगर हम देखते हैं यहाँ से प्रिंट प्रीव्यू में और यहाँ से प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो हमारे सीट एक है, ठीक है, और सीट नंबर टू अभी मेरा पास देखिए यहाँ से क्लिक करेंगे, आपको जाना है नेक्स्ट पेज पे क्लिक करेंगे तो देखिए सीट नंबर टू पे क्या हुआ कि DSI computer जो हेडिंग है वो लिखा हुआ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पेज नंबर सिर्फ एक पे आ रहा है, पेज नंबर टू पे नहीं आ रहा है। तो यहाँ से देखिए क्लोज करते हैं तो पेज नंबर टू पे लाने के लिए हम यहाँ से प्रिंट टाइटल का यूज करेंगे। प्रिंट टाइटल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए अभी आपका हेडिंग जो है वो रो में है कि कॉलम में है, अभी पूरे रो में लिखा हुआ है। तो यहाँ से देखिए रो वाले कॉलम है यहाँ पे, यहाँ पर एक रेड कलर का एरो है, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, और इस पूरे रो को सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ से पूरे रो इस तरीक़ा से, अभी सेलेक्ट नहीं हो रहा दोस्तों, सॉरी दोस्तों, यहाँ से हम रो में लेना था, हम कॉलम में ले लिए हैं। यहाँ से हमको रो वाले में टाइप करना, देखिए रो वाले ऊपर में, ठीक है। यहाँ से क्लिक करके हम रो वाले को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों उसी पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ओके पे क्लिक कर देना, ठीक है। इतने ही काम करना है। इसके बाद प्रिंट प्रीव्यू में जाकर हम देखेंगे प्रिंट में, और यहाँ से प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि देखिए पेज नंबर एक पर मेरा DSI computer लिखा हुआ है और पेज नंबर दो करते हैं, देखिए दो पर भी लिखा हुआ है। अभी इसके पहले दोस्तों हमने प्रिंट प्रीव्यू भी किए थे तो पेज नंबर एक पर सिर्फ DSI computer टाइप था, पेज नंबर टू पे टाइप नहीं था। तो दोस्तों प्रिंट टाइटल का काम है किसी भी हेडिंग रो को रिपीट करने के लिए, ठीक है। और आप चाहेंगे अगर कॉलम को रिपीट करना है दोस्तों तो आप कॉलम को भी रिपीट कर सकते हैं। दोस्तों स्केल टू फिट के अंदर ये तीन ऑप्शन है, विड्थ, हाइट और स्केल। विड्थ का मतलब दोस्तों आपने सीट के पेज पे विड्थ को बढ़ाने और घटाने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे दोस्तों सीट के जिस पेज पे आप विड्थ को बढ़ाना चाहते हैं वो पेज यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे, उसका विड्थ यहाँ पे बढ़ जाएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पे देखिए अब मेरा स्केल यहाँ से चलाया इस तरीक़ा से, ठीक है। यहाँ से देखिए ये पेज नंबर टू पे है, ठीक है। उसी तरह से दोस्तों अगर हम यहाँ से इसको ऑटोमेटिक कर देंगे तो जितना ज़रूरत है दोस्तों सीट ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा। अगर आप यहाँ से हाइट को बढ़ाना चाहते हैं सीट के जिस पेज पे यहाँ से उस पेज को लेंगे तो उस पेज का हाइट यहाँ से बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आपको जो पेज पसंद है दोस्तों उस पेज का आप हाइट यहाँ से सेट कर सकते हैं और विड्थ को भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर ऑटोमेटिक रहेगा दोस्तों तो ये अपने से जितना ज़रूरत है सीट को उतना ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है दोस्तों स्केल। स्केल को बढ़ाने और घटाने के लिए इसका यूज करेंगे। जैसे दोस्तों हमारा भी देखिए मार्जिन यहाँ पे है, ठीक है, स्केल जे और के के बीच में। देखिए अगर एक बढ़ाते हैं तो इसका स्केल जो है बढ़ेगा। देखिए इस तरीका से मेरा जो अभी डॉट डॉट वाले मार्जिन है यहाँ से बढ़ रहा है, ठीक है। अगर घटाएंगे यहाँ से दोस्तों तो यहाँ से देखिए घटेगा इस तरीका से। तो स्केल को आप जितना ज़रूरत है उतना बढ़ा सकते हैं और अपने ज़रूरत के अनुसार यहाँ से आप घटा भी सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे देखिए ग्रिड लाइन, ग्रिड लाइन और हेडिंग। अपने सीट पे ग्रिड लाइन को देखना है तो यहाँ व्यू पे टिक करेंगे। अगर व्यू को अनटिक करेंगे दोस्तों तो आपके सीट से जो ग्रिड लाइन है वो हाइड हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। यहाँ से अगर व्यू पे टिक करके रखेंगे तो आपके सीट पे जितने सारे ये लाइनिंग बना हुआ है उसको ग्रिड लाइन बोला जाता है। उसको देखने के लिए यहाँ से व्यू पे टिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद हेडिंग, अपने सीट पे हेडिंग को देखने के लिए यहाँ पे व्यू पे टिक करके रखते हैं और यहाँ से अनटिक करेंगे दोस्तों तो आपके सीट से हेडिंग गायब हो जाएगा, मतलब ये हाइड हो जाएगा। जैसे सीट पे हेडिंग दोस्तों यहाँ से कैरेक्टर है ए बी सी डी और यहाँ से नंबर है वन टू थ्री, इसको हेडिंग बोला जाता है, इस सीट का हेडिंग है, ठीक है। यहाँ से देखिए इसको अनटिक करते हैं, टिक को हटा देते हैं तो आपके सीट से ए बी सी डी और नंबर जो था यहाँ से हाइड हो गया है, यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। फिर से इस पर टिक करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है। इसी के नीचे दोस्तों दो ऑप्शन है, इसमें भी प्रिंट है और इसमें भी प्रिंट है, ठीक है। तभी देखिए हम प्रिंट के लिए देखते हैं तो ऑफिस बटन में जाएंगे और यहाँ से प्रिंट पर क्लिक करके यहाँ से प्रिंट प्रीव्यू करेंगे। तभी देखिए आपके जो अभी पेज है, जो डाटा टाइप किया गया है सीट पे, ठीक है, वो सिर्फ दिखाई दे रहा है। मेरे पेज पे अभी ग्रिड लाइन दिखाई नहीं दे रहा है, ना हेडिंग दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो देखिए अपने प्रिंट के पेज पे अगर ग्रिड लाइन के साथ प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से टिक करेंगे प्रिंट ऑप्शन पे और यहाँ से फिर से जाएंगे ऑफिस बटन और यहाँ से प्रिंट और यहाँ से प्रिंट प्रीव्यू पर जाकर क्लिक करेंगे। तो देखिए अभी आपका सीट जो है पूरे डेटा में ग्रिड लाइन लग के आ गया है, ठीक है। तो अगर अपने सीट को ग्रिड लाइन के साथ अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो वहाँ से ग्रिड लाइन पे टिक कर देंगे, ठीक है। तो आपका सीट जो है ग्रिड लाइन के साथ प्रिंट होगा। अगर दोस्तों यहाँ पे हेडिंग के नीचे ही प्रिंट, अगर प्रिंट पर यहाँ टिक करते हैं तो आपका सीट जो है, जो पेज है, वो अगर आप हेडिंग के साथ प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो देखिए हेडिंग के साथ प्रिंट होगा। चलते हैं यहाँ पे ऑफिस बटन और यहाँ से प्रिंट और प्रिंट प्रीव्यू में जाकर देखते हैं तो देखिए आपका सीट जो है वन टू थ्री और ए बी सी डी दोनों हेडिंग आ गया है, ठीक है। आपके डेटा जैसे सीट पे बना हुआ था सेम टू डेटा है प्रिंट के लिए भी रेडी हो गया है कि आप हेडिंग और ग्रिड लाइन के साथ प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों यहाँ से आप ग्रिड लाइन के साथ प्रिंट नहीं करना चाहते हैं यहाँ से अनटिक कर देंगे और यहाँ से आप हेडिंग के साथ प्रिंट नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से अनटिक कर देंगे, ठीक है। तो आप जब भी ये सीट प्रिंट होगा तो सिर्फ डेटा प्रिंट होगा, एक ग्रिड लाइन उसके साथ नहीं जाएगी और ना ही यहाँ से और ना ही यहाँ से हेडिंग उसमें लगेगा, ठीक है।
नेक्स्ट है दोस्तों अरेंज ब्लॉक्स। अरेंज ब्लॉक्स के अंदर दोस्तों ये सभी ऑप्शन अभी देखिए कोई काम नहीं कर रहा है, ठीक है। यहाँ से सिलेक्शन पेन सिर्फ काम कर रहा है और ये लाइन है, बाकी कोई भी काम नहीं कर रहा है। ये सभी ऑप्शन दोस्तों तभी काम करेगा जब आपके सीट पे कोई भी शेप रहेगा। तो शेप लाने के लिए दोस्तों आपको जाना है इंसर्ट टाइप पे। इसके बाद दोस्तों शेप यहाँ पे देखिए, शेप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए बहुत सारे शेप है, आपको जो शेप लेना उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सीट पे इस तरीक़ा से ड्रैग करेंगे, ठीक है। तो देखिए आपका शेप आ गया है सीट पे। इसके बाद शेप पे क्लिक करते हैं, देखिए एक फॉर्मेट टाइप खुल जाता है, इसके अंदर भी बहुत सारे यहाँ पे हैं, ठीक है। जो भी लेना आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे हम यहाँ से एक ट्रायंगल ले लेते हैं, इस तरीक़ा से ड्रैग करते हैं और इसका कलर हम यहाँ से चेंज कर देते हैं। उसी तरह से एक स्टार लेते हैं दोस्तों और इसका भी कलर यहाँ से चेंज कर देते हैं ताकि ये आपस में मिले नहीं, ठीक है। देखिए अभी हमने सीट पे तीन शेप लिए हैं, ठीक है, जो अलग-अलग हैं। आप देखिए हम जाते हैं यहाँ से दोस्तों Page layout के अंदर, तो देखिए अभी भी काम नहीं कर रहा है, इसका मतलब इसको सेलेक्ट करेंगे तो देखिए सभी ये हाईलाइट हो गया है। पहला है दोस्तों ब्रिंग टू फ्रंट। इसका काम है कि अपने शेप को आगे लाने के लिए इसका यूज करते हैं। जैसे बहुत सारे शेप है, वो सभी शेप से आगे लाने के लिए ब्रिंग टू फ्रंट का यूज करेंगे। अभी देखिए मेरे पास रेक्टेंगल सेलेक्ट है, इसको आगे लाना तो ब्रिंग टू फ्रंट पर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए सभी शेप से आगे चला आएगा। और पीछे भेजना दोस्तों तो यहाँ से देखिए इसके बगल में है सेंड टू बैक, यहाँ से करेंगे सेंड टू बैक पे क्लिक तो जो शेप जो आगे था वो पीछे चला गया, ठीक है। अगर दोस्तों कोई भी शेप को आप सेलेक्ट करके यहाँ से आप आगे लाना है तो ब्रिंग टू फ्रंट पे क्लिक करेंगे, पीछे भेजना तो सेंड टू बैक पे क्लिक करेंगे, ठीक है। देखिए पीछे चला गया ट्रायंगल। इसके बाद दोस्तों अगर हम यहाँ से चाहते हैं कि एक एक करके आगे लाने के लिए तो ब्रिंग टू फॉरवर्ड पर क्लिक करेंगे तो एक शेप एक एक शेप करके आगे आएगा, ठीक है। जैसे देखिए अभी सेलेक्ट ट्रायंगल है और यहाँ से ब्रिंग फॉरवर्ड पे क्लिक करते हैं, देखिए ये रेक्टेंगल के आगे आ गया है। फिर यहाँ से क्लिक करेंगे ब्रिंग फॉरवर्ड तो देखिए स्टार के आगे आ गया है, ठीक है। उसी तरह से दोस्तों अगर हमको इसको पीछे भेजना है तो यहाँ से सेंड टू बैकवर्ड करेंगे तो एक करके पीछे चला जाएगा, फिर से सेंड बैकवर्ड करेंगे तो फिर इसके पीछे चला जाएगा। तो जो शेप सेलेक्ट है दोस्तों उसको एक एक करके आगे लाने के लिए ब्रिंग फॉरवर्ड का यूज करेंगे और पीछे भेजने के लिए एक एक करके यहाँ से सेंड बैकवर्ड का यूज करेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ से सिलेक्शन पेन। सिलेक्शन पेन पे काम है दोस्तों कि आपके सीट पे जो जो शेप है वो सभी शेप को देखने के लिए इसका यूज करते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए राइट साइड में एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। यहाँ पे सीट पे दिखाई दे रहा है कि आपने फाइव पॉइंट स्टार थ्री लिए हैं। यहाँ से राउंडेड रेक्टेंगल एक है, यहाँ से आइसो स्केल ट्रायंगल टू है, ठीक है।
तो इस तरीका से जिसका जो शेप का नाम है दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर इसको आप सीट से हाइड करना चाहते हैं दोस्तों तो इसको देखिए एक आइकन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सीट से शेप गायब हो जाएगा, मतलब हाइड हो गया। उसी तरह यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हाइड हो जाएगा और यहाँ से क्लिक करेंगे तो हाइड होगा। मतलब सिलेक्शन पेन का काम है दोस्तों, किसी शेप को अगर आप सीट पे लाते हैं तो उसको देखने का काम करेगा और आप उसको हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप आइकन पर क्लिक करके हाइड भी कर सकते हैं और शो करना तो यहाँ से इसी पे क्लिक करके शो भी कर सकते हैं। ठीक है, ये सिलेक्शन पेन का यही काम है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों एलाइन। एलाइन का काम है दोस्तों शेप को आपस में ही लेफ्ट राइट सेंटर बराबर करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ये काम कब करेगा दोस्तों, जब आपस में सभी सेल ही सेलेक्ट रहेगा। जैसे देखिए सभी शेप को हम एक दूसरे के अगल बगल कर देते हैं और सभी को सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, कंट्रोल के साथ सभी को सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, इस तरीका से देखिए ये अभी तीन शेप है, तीनों सेलेक्ट है और लाइन पे जाते हैं, क्लिक करते हैं और देखते हैं लेफ्ट पे क्लिक करते हैं, देखिए सभी शेप लेफ्ट में साइड बराबर हो गया है। और यहाँ से सेंटर करेंगे तो सभी सेंटर में बराबर हो जाएगा और यहाँ से राइट करेंगे तो सभी राइट अलाइन में बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों आपस में ही शेप को एडजस्ट करने के लिए अलाइन का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों ग्रुप। ग्रुप का काम है दोस्तों शेप को ग्रुप करना। जैसे दोस्तों ग्रुप करने के लिए आपको क्या करना होगा, पहले शेप को सेलेक्ट करना होगा, कंट्रोल कीबोर्ड पे प्रेस करेंगे और यहाँ से क्लिक करेंगे तो सभी सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए अभी मेरा तीनों शेप सेलेक्ट है और यहाँ से ग्रुप पे क्लिक करते हैं। इसके बाद देखिए ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो सभी शेप आपस में ग्रुप हो गया है। आप जिधर इसको मूव करेंगे सीट पे ये सब एक साथ जाएगा। ठीक है, ये ग्रुप अभी है दोस्तों। इसको अनग्रुप करने के लिए फिर से ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो देखिए इसके नीचे एक ऑप्शन अनग्रुप। ठीक है, अनग्रुप पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोस्तों अभी सभी शेप क्या एक साथ जा रहा है, एक साथ हट रहा है। मतलब ये अनग्रुप तो है लेकिन अभी एक साथ है, क्योंकि आप यहाँ सीट पे किसी एक जगह पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद देखिए क्लिक करते हैं तो देखिए अनग्रुप हो गया है। ठीक है, तो इस तरीका से दोस्तों इसको ग्रुप भी कर सकते हैं, अनग्रुप भी कर सकते हैं। इसके अंदर एक ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, इसका नाम है रीग्रुप। रीग्रुप का मतलब है दोस्तों आपस में चेंज करने के बाद पुनः ग्रुप करना। जैसे देखिए अभी चेंज हमने इसे कर दिए और यहाँ पे क्लिक करके रीग्रुप करते हैं तो देखिए पुनः ही ग्रुप हो गया। ठीक है, इस तरीका से। तो इस तरीका से ग्रुप, अनग्रुप और रीग्रुप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से हम इसको अनग्रुप कर देते हैं और बाहर क्लिक कर देते हैं, देखिए सभी अनग्रुप हो गया है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपस में सभी शेप को ग्रुप कर। लास्ट ऑप्शन है दोस्तों रोटेट। रोटेट का काम है दोस्तों अपने शेप को अलग-अलग डायरेक्शन में मूव करने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे दोस्तों हम यहाँ से कोई दूसरा शेप ले लेते हैं। ठीक है, यहाँ से फॉर्मेट टैब पे क्लिक करते हैं और यहाँ से एक एरो ले लेते हैं। ठीक है, एरो को हम यहाँ पे इस तरीका से ड्रैग कर देते हैं।
ड्रैग करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम इसका एक कलर देते हैं, ठीक है। इस तरीका से कलर हमने दे दिए और पीछे वाले को हम यहाँ से एक डिलीट कर देते हैं। आप दोस्तों इसको पहले सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जाना है Page layout में, यहाँ पे है रोटेट। रोटेट पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो इसके अंदर ये चार ऑप्शन है, जिसमें से दोस्तों पहला है राइट रोटेट राइट 90 डिग्री। देखिए आपका शेप अभी किस तरीका से, देखिए इस तरीका से है, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए आपका शेप इस तरीका से मूव हो गया है, ठीक है। और यहाँ से करेंगे देखिए इस तरीका से मूव हो जाएगा और यहाँ से वर्टिकल हो जाएगा और यहाँ से हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, ठीक है। तो ये सभी डायरेक्शन में अपने शेप को मूव कर सकते हैं रोटेट ऑप्शन की मदद से। तो दोस्तों Page layout के अंदर इस सभी ऑप्शन की जानकारी आपको एक एक करके दे दिया गया है।